दोस्तों आजकल socialmedia में कुछ इस तरह के यहाँ पर आप लोग देखते हैं इमेजेस बहुत ही ज़्यादा viral हो रहे हैं, चाहे वो यूट्यूब का हो, instagram का हो या फिर Facebook, whasapp किसी का हो। मैंने मेजरली यूट्यूब के यहाँ पर बनाए हुए हैं, लेकिन मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, आप लोगों ने यहाँ पर instagram, whasapp वगैरह में देखा होगा कि यहाँ पर आपका Username वगैरह लिखा रहता है और whasapp का या instagram का Username, Facebook वगैरह का, और ये कुछ इस तरह का एक कैरेक्टर बना रहता है। तो ऐसी इमेजेस आप लोग कैसे क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से सिर्फ एक क्लिक पे। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूँ, काफ़ी आसान होने वाला है प्रोसीजर। आप लोग फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप लोगों को ऐसे ही अच्छे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो यहाँ पर आप लोगों को ये क्रिएट करने का काफ़ी सिंपल सा स्टेप है। आप लोगों को एक छोटा सा ऐप को डाउनलोड करना है जो मैं यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो पहले मैं इसे हटा देता हूँ, इसे क्लोज कर देता हूँ। आपने इमेजेस तो देख लिए। अब इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर प्ले स्टोर पर जाना है अपने मोबाइल पर। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर सर्च करना है, ऊपर सर्च बार दिख रहा है, मैं सर्कल की हेल्प से आप लोगों को दिखा रहा हूँ। आपको सिंपली सर्च करना है। यहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है बिंग। आप लोग जैसे ही बिंग को सर्च करेंगे, देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का ये ऐड है, ये है लोगो। आप लोगो देख लीजिए, आपको ये बिंग नाम का एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। मेरे में पहले से डाउनलोड है, ओपन का बटन आ रहा है। आप लोगों को इसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आगे क्या करना है वो मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोगों को सिंपली यहाँ पर डाउनलोड करके ओपन कर लेना है इस ऐप को। लोगो आप लोग अच्छी तरह से देख लीजिए, यही है बिंग का लोगो। ओपन करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर देखिए का, काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं नीचे। मैं सर्कल की हेल्प से दिखा दूँ, देखिए नीचे पांच ऑप्शन मिल रहे हैं। आप लोगों को सबसे कॉर्नर पे ऐप्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे फिर से ऑप्शंस मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को एक टूल मिलेगा, देखिए ये सारे टूल्स हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर इमेज क्रिएटर नाम का एक टूल मिलेगा, देखिए ये बना हुआ है, इस पर आप लोग क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा, एक इमेज क्रिएटर का, ये माइक्रोसॉफ्ट बिंग का इमेज क्रिएटर। अब यहाँ पर ऊपर देखिए एक ब्लैंक बना हुआ है, यहाँ पर आप लोगों को लिखना है जो कुछ भी यहाँ पर जो मैं कंटेंट दे रहा हूँ यहाँ पर लिखना है आप लोगों को। मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, काफ़ी बड़ा कंटेंट होता है। देखिए जैसे मैंने पेस्ट किया, यहाँ पर देखिए डिटेल्स लिखी हुई है। मैं इसे आप लोगों को, आप लोग अगर कमेंट करेंगे तो मैं comment box में भी पिन कर दूंगा या फिर आपके कमेंट के रिप्लाई में ये दे दूंगा। आप बस कमेंट कर दीजिएगा स्क्रिप्ट के लिए, तो मैं आपको कमेंट के रिप्लाई में ये स्क्रिप्ट प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोग यहाँ पर पढ़ के स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है create a three D illusion of animated character sitting casually on top of, और यहाँ पर देखिए मैंने टॉप ऑफ के बाद यूट्यूब लोगो यहाँ पर लिखा हुआ है क्योंकि मुझे यूट्यूब के लिए चाहिए था। अगर आपको instagram का चाहिए तो instagram लिख लीजिए या फिर Facebook लिख लीजिए, जो भी आपको लिखना हो। और फिर यहाँ पर ये सब सेम रहने दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए विथ Username, यहाँ पर ये दो आपको इस स्क्रिप्ट में चेंजेस करने हैं। Username यहाँ पर लिखा Username edutrickz, मैंने अपने चैनल का नाम लिखा हुआ है edutrickz, यहाँ पर मैं हाईलाइट कर देता हूँ। यहाँ पर आप लोगों का जो भी Username है instagram का, या फिर आप लोग Facebook के लिए बनाना है तो Facebook का Username या फिर चैनल का नाम, जो भी आपको रखना है, जो आपके यहाँ पर दिखता है, मैं आपको इमेज में भी दिखा देता हूँ।
यहाँ पर जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये लिखा हुआ है, देखिए मेरे चैनल का Username edutrickz यहाँ पर लिखा हुआ है। इस टाइप का आपको जो भी Username चाहिए वो आप लोगों को यहाँ पर लिख देना है। और जैसे ही आप इतना कंटेंट लिख देंगे, आप लोगों को यहाँ पर पहले ध्यान रखना है कि यहाँ पर आप लोगों को 15 एनर्जीज मिलती हैं, यानी आप 15 इमेजेस को क्रिएट कर सकते हैं। ये पर डे रिन्यू होती है या फिर मंथली मिलता है शायद। अब आप लोगों को क्रिएट के बटन पर क्लिक करना है। क्रिएट के बटन पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर क्रिएटिंग लिख जाता है, लेकिन टाइम बहुत लेता है ये, तो आप लोगों को वेट करना होगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इमेज इज क्रिएटिंग, थोड़ा आपको वेट करना होगा। कभी-कभी ये ज़्यादा टाइम ले लेता है, कभी-कभी जल्दी हो जाता है, तो आपको इसके लिए आप वेट करना होगा। ये जितनी देर में भी यहाँ पर क्रिएट करता है इमेज, ये ये डिपेंड करता है आपके यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन में और साथ ही साथ आपकी यहाँ पर कैसी आपने कंटेंट डाला हुआ है। तो देखिए मैंने जो डाला हुआ था उसके अकॉर्डिंग इसने चार इमेजेस बना दिए। ये चार ही बनाता है वन टाइम में। ये मेरी हिस्ट्री डली हुई है यहाँ पर, ये चार बनाता है वन टाइम। अब इन्हें सेव कैसे करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको सिंपली इस वक्त जैसे ये वाली इमेज को सेव करना है, क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद ये इमेज फुल स्क्रीन हो जाएगी। अब आपको इसे फिंगर से होल्ड करके रखना है इस इमेज को, ऐसे होल्ड करके रखा, आपको डाउनलोड इमेज का एक ऑप्शन आ जाएगा, डाउनलोड इमेज पर क्लिक कर दीजिए और ये इमेज सीधा आपके मोबाइल की गैलरी पर आ जाएगा। अब आप कट करिए और ये चारों इमेजेस को आप चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से कुछ इस तरह की अच्छी इमेजेस को क्रिएट कर सकते हैं इस ऐप की हेल्प से। अगर आप लोगों को जो मैंने स्क्रिप्ट यहाँ पर दिखाई थी पेस्ट करके वो आपको चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको कमेंट के रिप्लाई में ये प्रोवाइड कर दूंगा। बस आप लोगों को दो चीज़ों का ध्यान रखना है, Username और साथ ही साथ जो भी socialmedia आपको Facebook, whatsapp, instagram जिसके लिए भी बनाना है वो नेम, ये दो चीज़ें आपको चेंज करनी होगी स्क्रिप्ट में और कुछ भी चेंज नहीं करना है। और अगर आप ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा।